Hello students, तो आज हम लोग इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं, जो कि हमने प्रीवियस वीडियोस में gradient, divergence, curl, directional derivatives, इन सभी टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन कर लिया था। ठीक है, तो उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो वीडियो का पहला क्वेश्चन है, if r is equal to ये कोई वेक्टर दिया हुआ है, तो हमसे पूछ रहा है d r upon d t cross d two r upon d t d t square at t equal to one. तो इसकी वैल्यू हमसे पूछा है और कहा है कि टी की वैल्यू वन है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे एक बार, क्योंकि अब d r by d t चाहिए, और दो बार भी करेंगे क्योंकि d two r upon d t square चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो टी के रेस्पेक्ट में करना है, तो d r upon d t is equal to क्या होगा, टी के रेस्पेक्ट में करेंगे three t square minus one का zero i cap plus t का वन हो जाएगा और इस वाले वन का zero j cap minus two t k cap, ठीक है ना, इसका जीरो हो जाएगा। तो हमने d r upon d t निकाल लिया। और क्या चाहिए, d two r upon d t square. तो मतलब इसको एक बार और करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स टी आई कैप, वन का जीरो हो जाएगा तो zero j cap minus two t का वन के कैप। तो हमने दोनों निकाल लिया। तो इसका क्रॉस पूछा है, तो क्रॉस कैसे निकालते हैं, d r upon d t cross d two r upon d t square is equal to, हमने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा है, i cap j cap k cap, ठीक है। इसके नीचे क्या लिखते हैं, पहला वाला वेक्टर ये है थ्री टी स्क्वायर वन और माइनस टू टी, दूसरा वाला वेक्टर ये है six t plus zero minus two, ठीक है। अब बस इसी को सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो आई कैप इसका इसमें होगा माइनस टू, इसका इसमें जीरो, ठीक है। फिर माइनस जे कैप, तो इसका इसमें होगा टू थ्री जा सिक्स टी स्क्वायर और इसका इसमें होगा तो प्लस हो जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व टी स्क्वायर, ठीक है। और फिर इसका इसके रेस्पेक्ट में करेंगे के कैप, तो जीरो माइनस सिक्स टी, ठीक है। अब हमें बोला था टी की वैल्यू वन रखना है, तो इसी इसी के साथ ही हम लोग टी की वैल्यू वन रख लेते हैं। तो क्या आ जाएगा, माइनस टू आई कैप और टी की वैल्यू वन है तो माइनस सिक्स और प्लस ट्वेल्व तो प्लस सिक्स आएगा, और इसके साथ मिलकर माइनस सिक्स जे कैप, और इसमें रखेंगे टी की वैल्यू वन तो माइनस सिक्स के कैप, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, minus two i cap minus six j minus six k हमारा आंसर होगा। तो ऑप्शन मैच करा लेते हैं, minus two i cap minus six j cap minus six cap. तो option number C is the right answer. Next question चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। क्या बोला है, कह रहा है कि यू कोई वेक्टर, सॉरी कोई स्केलर है, then The value of curl gradient of u, curl grade u निकालना है हमें, यू की वैल्यू दिया हुआ है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ग्रेड you निकालेंगे, ठीक है, Gradient ऑफ you कैसे निकालते हैं, इसको ऐसे भी लिखते हैं, है ना, बीच में कुछ नहीं लगाना है, ना डॉट ना क्रॉस, कुछ भी नहीं। तो Gradient ऑफ you, gradient हमेरा हमेशा स्केलर का निकलता है, तो कैसे निकालते हैं, डेल की वैल्यू क्या थी, आई डेबा अपॉन डेबा x plus J डेबा अपॉन डेबा वाई प्लस के कैप डेबा अपॉन डेबा जेड। और यू क्या है, यू हमें दिया हुआ है x square plus y square plus Z square plus two x Y Z. तो बस इसी को पहले सॉल्व करेंगे, ये सभी के पास जाएगा बारी बारी से। तो जब इसके पास आएगा तो डेबा अपॉन डेबा एक्स, एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है, मतलब एक्स के अलावा जो भी दिखेगा वो कांस्टेंट। तो बस ये इसका होगा, तो टू एक्स इसका जीरो हो जाएगा, इसका जीरो है ना, एक्स के अलावा जो भी दिखेगा कांस्टेंट, तो ये जीरो ये जीरो, इसमें एक्स है तो इसका वन हो जाएगा, बचेगा क्या two Y Z, two Y Z, और ये आई कैप प्लस इसके पास जब वाई के पास आएगा डेबा अपन डेबा वाई, तो इसका करेंगे, ये सब जीरो हो जाएंगे, टू वाई प्लस इसमें वाई का वन हो जाएगा तो two x Z, J cap plus Z के रेस्पेक्ट में जब करेंगे तो टू जेड प्लस इन सब का इसका और इसका जीरो, इसका करेंगे तो टू एक्स वाई, जेड का वन हो जाएगा, के कैप। तो हमने Gradient ऑफ you निकाल लिया। तो हमसे बोला क्या था, curl of gradient of u, grade u निकाल लिया, अब कर्ल भी निकालना है किसका, ग्रेड you का। तो मतलब जो आंसर आया है इसका अब हमें कर्ल निकालना है, ठीक है ना, कर्ल ऑफ इसका ग्रेड you का। आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, कर्ल कैसे लिखते हैं, डेल क्रॉस के साथ, और ग्रेड you को ऐसे लिखते हैं, तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। कैसे निकालते हैं कर्ल ऑफ ग्रेड you, तो सबसे पहले आई कैप, जे कैप और के कैप, ठीक है। और फिर उसके नीचे हमने पिछले वीडियो में बताया है कि कैसे निकालते हैं, डेबा अपॉन डेबा एक्स, डेबा अपॉन डेबा वाई, डेबा अपॉन डेबा जेड, तो ये लिख लिया। और इन तीसरे रो में क्या लिखना होता है, जिसका निकालते हैं, Gradient ऑफ you का निकालना है, तो इसी वाले वेक्टर को लिखेंगे two x plus two Y Z, ठीक है। और दूसरा क्या है, two Y plus two x Z, फिर two Z plus two x Y. अब इसी को बस सॉल्व कर लेना है। तो आई कैप के रेस्पेक्ट में जब ओपन करेंगे तो ये इसके साथ जाएगा, वाई के रेस्पेक्ट में करना है इसका, तो ये जेड वाला है तो जीरो, वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे तो वाई का वन, टू एक्स बचेगा। ये इसके पास जाएगा तो जेड के रेस्पेक्ट में करना है तो ये जीरो, इसका हो जाएगा माइनस टू एक्स, फिर माइनस जे, अब इसका इसके साथ होगा, एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो ये जीरो आ जाएगा टू वाई, ठीक है। फिर इसका इसके साथ होगा तो minus two Y plus K cap. अब इसका इसके साथ होगा तो क्या आएगा, ये वाई वाला जीरो तो बचेगा टू जेड माइनस इसका इसके साथ होगा तो टू वाई इसका जीरो हो जाएगा, है ना, तो टू जेड, ठीक है, वाई के रेस्पेक्ट में करना था तो ये निकाल लिया। अब ध्यान से देखें तो ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, तो क्या आ गया, ये तो सभी जीरो हो गए, तो मतलब जीरो आ गया। तो curl of gradient of U की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। तो ऑप्शन हम लोग मैच करा लेते हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड के लिए option number D is the right answer. अगर आपको ये अगर रिजल्ट पता है कि curl of gradient of U equal to zero होता है ऑलवेज, और divergence of curl of any vector, यहाँ स्केलर है यहाँ वेक्टर, पता है Gradient स्केलर का निकलता है और curl वेक्टर का। अगर आपको ये दोनों रिजल्ट पता है तो ये जो हमने लंबा काम किया है ना, तो ये करना नहीं पड़ता, ठीक है ना, आंसर तो भी जीरो ही आएगा। तो आप ये दोनों रिजल्ट को याद रखें, कैलकुलेशन से बच जाएंगे, आंसर तुरंत आ जाएगा, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है इफ आर कोई वेक्टर दिया हुआ है तो पूछ रहा है D two R upon D T square cross D R by D T at T equal to one, ठीक है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले ये वेक्टर दिया हुआ है तो हमें क्या चाहिए, D two R upon D T square, तो पहले एक बार कर लेते हैं। तो D R upon D T is equal to क्या आ जाएगा, टी की वैल्यू, टी का करेंगे वन, तो one I cap plus two T J cap, इस वन का zero plus three T square K cap. तो ये एक बार हमने कर दिया, दोबारा करते हैं तो क्या आएगा, वन का zero I cap plus two T का वन हो जाएगा और थ्री टू जा सिक्स टी के कैप। हमने निकाल लिया। हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है D two R upon D T square, है ना, पहले सेकेंड डिफ्रेंसिएशन है फिर सिंगल वाला, तो लिख लेते हैं D two R upon D T square cross D R upon D T. तो सबसे पहले क्या करेंगे, I cap J cap K cap, ठीक है। अब पहले दूसरा वाला लिखना है, D two R upon D T square, ये लिखेंगे जीरो टू और सिक्स टी, और फिर D R upon D T लिखेंगे तो वन टू टी और थ्री टी स्क्वायर। तो इसी को बस सॉल्व कर लेना है। तो सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, टू थ्री जा six T square minus two six जा ट्वेल्व टी स्क्वायर, ठीक है। इसका इसमें, इसका इसमें कर दिया। अब माइनस जे कैप, अब क्या करेंगे, इसका इसमें करेंगे, इसका इसमें, इसमें करेंगे तो जीरो, इसमें करेंगे तो minus six T plus K cap, अब इसका इसमें करना है जीरो, इसका इसमें करेंगे तो माइनस टू, ठीक है। अब तो क्या आ जाएगा, six t square minus twelve t square, तो minus six t square i cap और ये मिलकर plus six j cap, six t j cap और minus two k cap. Question में बोला था कि टी की वैल्यू वन है, है ना, तो टी की वैल्यू वन रख लेते हैं, तो minus six i cap plus six, t की वैल्यू वन है तो जे कैप और माइनस टू के कैप। तो यहाँ से कॉमन मिल रहा है टू, तो निकाल लेते हैं, तो क्या आ जाएगा minus three i cap plus three j cap और फिर माइनस के कैप, यही हमारा आंसर होगा। तो ऑप्शन मैच करा लें, तो two minus three i plus three j minus k, तो two minus three i plus three j, ये प्लस है तो ये नहीं होगा, ये वाला two minus three i plus three j minus k, तो option number B is the right answer. Next question चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। क्या बोला है कि if u and v are scalars, u v scalars हैं and a and b are vectors, ये दोनों वेक्टर्स हैं, then which of the following is not correct. तो ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चार में से बताना कौन सा सही नहीं है, मतलब गलत वाला हमें चुनना है। तो पहला देखें gradient of u v, u grad v plus v grad u, ये सभी थ्योरम्स हमने, ये सभी फार्मूला हमने पिछले वीडियो में बताया है बारी बारी से, अगर आपको याद होगा तो हमने ये सब बताया है, तो ये सही है, ठीक है ना, ये सही फार्मूला है। और Divergence ऑफ यू ए, ये भी सही लिखा है, U divergence A plus gradient of U dot A vector A, ये भी सही है। तीसरा Divergence of A cross B, तो क्या फार्मूला होता है, B curl A minus A curl B, ये भी सही फार्मूला लिखा गया है। हमें बताना है कौन सा सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी ही सही होगा तब, मतलब curl of A cross B, ये फार्मूला लिखा है A divergence B minus B divergence, ये गलत फार्मूला है। अभी इसके आगे और भी होता है, ठीक है ना, तो मतलब ये गलत फार्मूला है, तो हमसे गलत वाला ही पूछा था, तो option number D is the right answer. तो इसका असली फार्मूला क्या होता है हम लोग लिख लेते हैं, जान लेते हैं। Curl of A cross B का फार्मूला होता है A divergence B minus B divergence A, यहां तक तो लिखा है ये भी, इसके आगे भी होता है कि plus B vector dot del A, फिर minus A vector dot del B, ठीक है ना। ये दो टर्म इसने नहीं लिखा है तो इसलिए गलत हो जाता है। तो हमसे यही पूछा था कि कौन सा सही नहीं है, तो option number D is the right answer. Question number five कह रहा है find the unit normal vector to the surface, ये सरफेस है, इसी पर हमें unit normal vector find out करना है एट the point, ये पॉइंट दिया हुआ है। तो यूनिट नॉर्मल वेक्टर निकालने का फॉर्मूला होता है, यूनिट नॉर्मल वेक्टर को एन कैप से लिखेंगे, n cap is equal to plus minus, ये फॉर्मूला है, gradient of phi upon Gradient of phi magnitude इसका, ठीक है। तो ये फार्मूला है, तो हमें यही निकालना है। तो ये निकालने के लिए हमें Gradient ऑफ फाई निकालना पड़ेगा और उसका मैग्नीट्यूड। तो हम लोग फाई पहले ढूंढते हैं क्या है। तो ये दिया हुआ है सरफेस, क्या दिया हुआ है, x square y plus two x z is equal to four दिया है, तो इसको इधर भेज लें तो minus four equal to zero. तो ये वाला जो है यही हमारा फाई है, ठीक है। तो ये हमारा फाई फंक्शन मिल गया। तो हमें क्या चाहिए, Gradient ऑफ फाई। तो ग्रेड फाई निकाल लेते हैं। तो डेल फाई है, तो डेल की वैल्यू हम लोग को पता है आई डेबा अपॉन डेबा एक्स, जे डेबा अपॉन डेबा वाई प्लस के डेबा अपॉन डेबा जेड। फिर फाई लिखना है, तो फाई क्या है, x square y plus two x z minus four, बस, ठीक है ना, ये नहीं, बस यहाँ तक ये फंक्शन। अब ये इसके पास जाएगा तो क्या होगा, डेबा अपॉन डेबा एक्स, एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल करना है, तो एक्स के अलावा जो दिखेगा सब कांस्टेंट। तो एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे तो क्या आएगा, टू एक्स वाई और इसका टू जेड, ठीक है, और फोर का जीरो आई कैप। अब जे वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा और ये इसमें वाई तो है ही नहीं, ये सब जीरो हो जाएंगे, तो ये जे कैप, ठीक है, प्लस डेबा अपॉन डेबा जेड, जेड के रेस्पेक्ट में करेंगे तो ये वाला जीरो क्योंकि इसमें जेड का कोई है ही नहीं, ये होगा तो टू एक्स के कैप, ठीक है, ये तो जीरो हो जाएगा। तो हमने ग्रेड फाई निकाल लिया। तो हमें पॉइंट भी दिया था कि two minus two at point two minus two और थ्री, इसी पॉइंट पे हमें निकालना है। तो ग्रेड फाई की वैल्यू इसी पॉइंट पे पहले निकाल लेते हैं। ये एक्स की वैल्यू है, ये y z, x y z रख लो इसी में। तो एक्स इंटू वाई करना है तो टू टू जा माइनस फोर और ये टू माइनस एट, फिर टू जेड करना है plus two into three six I cap plus x square करेंगे मतलब फोर आ जाएगा, टू एक्स मतलब two into two four k cap, इसको अच्छे से लिख दें तो minus two i cap plus four j cap plus four k cap. ये हमने ग्रेड फाई निकाल लिया। अब क्या चाहिए हमें, इसका मैग्नीट्यूड चाहिए। तो अब पहले इसी फार्मूले में अब रख लेते हैं। देयरफॉर एन कैप क्या होगा, प्लस माइनस, ये वेक्टर लिखना है Gradient ऑफ फाई, तो minus two i cap plus, इसमें टू कॉमन मिल रहा है ना, तो टू निकाल लेते हैं, तो क्या आ जाएगा minus i cap plus two j cap plus two k cap, ठीक है, अपॉन, फिर क्या करना है हमें, मैग्नीट्यूड चाहिए इसी का, इसका मैग्नीट्यूड तो कैसे निकालते हैं, रूट ओवर माइनस टू का स्क्वायर फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। तो यहाँ से आ गया plus minus two i cap minus i cap plus two j cap plus two k cap upon sixteen sixteen thirty two और थर्टी सिक्स, तो ये सिक्स आ गया। तब ये टू और कैंसिल हो जाएगा थ्री टाइम्स में, तो एन कैप हमारा आएगा प्लस माइनस Minus i cap plus two j cap plus two k cap upon three. ठीक है, तो ऑप्शन मैच करा लेते हैं, minus i cap plus two j cap plus two k cap upon three. तो option number B is the right answer. ठीक है, अगर आपको और क्वेश्चन चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए तो आप हमें कमेंट करें। ठीक है, अगर नहीं चाहिए तो हम लोग नया टॉपिक के साथ नए वीडियो में मिलेंगे। और अगर वीडियो समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और जो नीडी स्टूडेंट हैं उन्हें जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ या नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you.